खरोडिया जिले के अलावली थनाश्यत्र के बहादूरपुर गाओं के रहने वाले रेडियो ओपरेटर रामकुमार को प्रतिबंधित उल्फा संगठने रिहा कर दिया है। असम राइफल को आज सुपूर्द कर दिया गया। रामकुमार जल्द खगडिया वापस लोटेंगे बताते चलें के अउड़ांचल पर्देश में। दियू ने थाना में 22 दिसमबर 2020 को इसकी प्रात्मिकी धर्जें कराई गई थे। प्राइफल के लिए हमारे साथ राजीव जूड़ चुके हैं। राजीव इतने दिनों के बाद रामकुमार अपने घर पहुंचेंगे और उन्हें रिहा कर दिया गया। राजीव लगता है मेरा संपर्क तूट गया है फिर से जूड़ने के कोशिश करेंगे। राजीव इतने दिनों के बाद राम अपने घर लौट रहे हैं। उनके वहां पर क्या तो रहा होगा। उल्फा नकसली रिहा कर दिये हैं क्या उनके घर वाले में उनके परिवार में खुशी उन्होंने जाहिर की होगी कैसे रहा होगा वहां का महाल जी आपको बताएं कि यह उल्फा के दुआरा रामकुमार को अगवा कर लिया गया था जिस समय उसके घर वाले को यह सूचना मिला था उस समय से एक तरह से डर डर के जी रहा था और उसको हर समय हर दीन जो है इस तरह से वो लगता था कि आज वो जिन्दा है या नहीं लेकिन जब से उनको जिस समय उनको ये सूचना मिला कि मेरा बेता, जिम्दा है। जिम्दा है उस समय से उसके पूरे परिबार में खुशी की लहर जा गई और मिठाई पर्षम लेगए। और यह जिर्म बली जनकारी के लिए राजीव धन्यवाद आपको बता दे के जो पूरा मामला है खगडिया के है जहां पे राम जो है काफी दिनों बाद अपने घर लोटे है